कैसे हो भाई सभी प्यारे प्यारे छात्रों। तो जो मैं सीरीज चला रहा हूं जिसमें मैं अलग अलग जो बच्चों ने डिप्लोमा किया हुआ है या कुछ भी आपने मतलब डिग्री या डिप्लोमा कुछ भी किया हुआ है तो उनसे क्या संभावनाएं बनती है उस पर मैं चर्चा करता हूं। तो जैसे कल मैंने आपको बीएड के लिए एक वीडियो बनाया था, अभी मैं NIOS DELED के लिए एक वीडियो बना रहा हूँ। NIOS क्या है, मतलब एक ऐसी संस्था है जैसे आपने सुना होगा इग्नू जो ओपन यूनिवर्सिटी है, वैसे ही NIOS एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको ओपन स्कूलिंग करवाता है, मतलब आप घर बैठ के कोई चीज कर सकते हो। तो NIOS ने 2017 में deled कोर्स शुरू किया था, यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के नाम से एक कोर्स शुरू किया था, जो स्टार्ट किया गया था उनके लिए बेसिकली स्टार्टिंग में जो पहले से टीचर हैं कहीं पे और पढ़ा रहे हैं, चाहे वो सरकारी हो, सेमी गवर्नमेंट हो, चाहे प्राइवेट हो, किसी भी स्तर पे वो टीचर हो। और वो जैसे आरटीई 2009 आने के बाद ये कहा गया कि टीचर वही बनेगा जिसने टीचर बनने की ट्रेनिंग ली हो। आप सब्जेक्ट में विद्वान हो सकते हैं, लेकिन उस सब्जेक्ट को पढ़ाने की कला क्या है वो एक अलग चीज है, आरटीई ने ये कहा था। तो जिसके बाद जाके ये हुआ कि अब भाई जो टीचर पहले से पढ़ा रहे हैं उन्हें भी आप ट्रेनिंग करवा दीजिए। तो NIOS यानी ओपन स्कूलिंग के तहत उन्हें ट्रेनिंग, मतलब एक ऐसा कोर्स बिल्ड किया गया जिसमें आप ओपन से भी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन ले सकते थे। उस पर बहुत सारे मुद्दे हुए, बहुत सारी चीजें हुई। अब मैं उस कहानी में जाना नहीं चाहूंगा क्योंकि वो NIOS के छात्रों को वो सब कहानियां पता ही होंगी कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्या हो सकता था, क्या संभावनाएं थी, वो सब आप जानते ही होंगे, आप न्यूज में जुड़े रहते होंगे। अभी मैं आपको आज की स्थिति बता देता हूं। NIOS DELED यानी जिस बच्चे ने ये डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन किया हुआ है, NCTE मतलब टीचरों की जो, शिक्षकों की जो माई बाप संस्था, यानी सबसे ऊपर जिसे हम कहेंगे जो सबसे बड़ी संस्था NCTE, वो ये कहती है कि diploma in elementary education primary के लिए Valid है और हर जगह Valid है। ठीक, वो ये कहते हैं कि हमारी तरफ से इसमें कोई रोक नहीं है। हालांकि देखो उन्होंने जैसे बाद पहले कहा था कि बीएड प्राइमरी के लिए एलिजिबल है, बाद में वो एक तरीके से वो कोई मान्य करता है या नहीं करता वो स्टेट और यूनियन टेरिटरीज पे डिपेंड करता है। लेकिन NCTE ये मानता है कि जो deled है वो प्राइमरी के लिए, जिसने deled की ट्रेनिंग की हुई है या जिसने deled, deled वाला डिप्लोमा लिया हुआ है, वो अभ्यर्थी शिक्षक भर्तियों में पार्टिसिपेट कर सकता है, फ्रेश शिक्षक भर्तियों में भी। स्टार्टिंग में लाया उनके लिए गया था जो पहले से पढ़ा रहे थे और पढ़ाते पढ़ाते वो ट्रेनिंग लेना चाहते थे। तो बाद में ये कहा गया कि ये इक्विवेलेंट होगा सभी डिप्लोमाज के जिससे आप प्राइमरी शिक्षक भर्ती में पार्ट ले सकते हैं। अब बात करते हैं क्या Valid, इसकी वैलिडिटी कहां पे है कहां पे नहीं है। अगर मैं बात करूं आपसे यूपी, अभी जो आपने रिसेंट सबसे एग्जाम देखा होगा वो यूपी टेट हुआ है यूपी में, वहां पे इसकी एलिजिबिलिटी नहीं है। बाकी अगर मैं बाकी जगह के एग्जाम की बात करूं, जैसे आपका केवीएस हुआ, एलिजिबल हुआ आप, डी ट्रिपल एस बी हुआ, डी ट्रिपल एस बी में NIOS DELED किया हुआ छात्र यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन किया हुआ छात्र साफ साफ लिखा रहता है, वैलिड होता है। रीट की अगर मैं बात करूं, ये रिसेंट एग्जाम 2018 केवीएस में एलिजिबल था, D triple S B last year eligible था, रीट 2021 में एलिजिबल है। साफ साफ अलग नोटिफिकेशन देके ये बताया गया था कि हाँ एलिजिबल है रीट में भी। तो लगभग हर स्टेट में एलिजिबल है, लेकिन मैंने बताया एनसीटीई ने कह रखा है कि भाई एलिजिबल है। उन्होंने लास्ट ईयर भी एक इसको लेके नोटिफिकेशन जारी किया था, बार बार नोटिफिकेशन आते रहते कि ये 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 कोर्सेज वैलिड है प्राइमरी एजुकेशन के लिए, प्राथमिक शिक्षक के लिए। हालांकि यूपी में अभी से नहीं माना जाता, क्योंकि यूपी में जो बीटीसी वाले छात्र हैं वो कहीं ना कहीं इसके थोड़ा सा उन्हें लगता है कि भाई NIOS DELED और बीएड वालों को प्राइमरी में मौका नहीं मिलना चाहिए, वो बीटीसी वालों को मिलना चाहिए। तो वो एक इशू है जिसकी वजह से यूपी में इसमें थोड़ा खींचतान चलती रहती है। लेकिन बाकी की सभी वैकेंसीज में केवीएस, डी ट्रिपल एस बी, रीट, जहां पे भी प्राइमरी शिक्षक की भर्ती आती है, एनवीएस में प्राइमरी शिक्षक की भर्ती नहीं आती है नवोदय विद्यालयों में, बाकी जहां भी आप जिस भी स्टेट में देखेंगे हर जगह वैलिड है, एक दो स्टेट को छोड़कर, जैसे एक यूपी हो गया। क्लियर? एनसीटीई ने कह रखा है वैलिड है, उनकी तरफ से वैलिड है, लेकिन एनसीटीई की बात कोई स्टेट या यूनियन टेरिटरी मानेगी या नहीं मानेगी वो उस स्टेट या यूनियन टेरिटरी पे डिपेंड करता है। लेकिन जिन्होंने किया हुआ है आप केवीएस के लिए, डी ट्रिपल एस बी के लिए और रीट के लिए तैयारी कर सकते हैं। ये तीन एग्जाम इस साल आपको देखने को मिलेंगे। तो ये संभावनाएं आप लोगों के लिए गवर्नमेंट एग्जाम में है। एनसीटीई ने साफ साफ ये भी कहा हुआ है अपने आदेश में कि जितने भी प्राइवेट स्कूल्स हैं, प्राइवेट संस्थाएं हैं, उन्हें डीएलएड को इक्विवेलेंट मानना पड़ेगा किसी भी अदर डिप्लोमा के, क्योंकि डीएलएड किया हुआ छात्र बाकी अदर जितने भी हमारे जो वो होते हैं डिप्लोमा, जैसे बीटीसी किसी ने कर लिया डाइट से, किसी ने जेबीटी कर ली, उन सब के इक्विवेलेंट है। ठीक, तो प्राइवेट स्कूल्स में भी इसकी वैलिडिटी शत प्रतिशत है। क्लियर? ठीक है, आप NIOS DELED आपने किया हुआ, आप CTET पेपर वन पास करके उसके साथ उसका कॉम्बिनेशन बना के आप अलग-अलग स्टेट्स में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अभी इन तीन जगह पे वैकेंसी आने वाली है, इसलिए इन तीन का मैंने वेरीफाई कर दिया। यूपी में अभी नहीं है भाई, गवर्नमेंट बदलने के बाद क्या होता है क्या नहीं होता, मैं उसमें भविष्यवाणी करने वाला कौन होता हूं, लेकिन केवीएस, डी ट्रिपल एस बी और रीट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो धन्यवाद। किसी भी ऑनलाइन एग्जाम में अश्विनी राजपूत जी पेपर बाइलिंगुअल शो नहीं होता किसी भी ऑनलाइन एग्जाम।